जम्मू कश्मीर के गांदर्बल जिले के गगंगीर इलाके में रविवार की रात आतंकियों ने गैर स्थानिय लोगों पर हमला कर दिया था। हमले में डॉक्टर समेच साथ लोगों की जान चली गई। इस हमले में तीन बिहार के मजदूर भी मौत हो गई थी। सभी से चल रहे सुरंग प्रोजेक्ट में काम कर रहे थे। वही रविवार की शाम जम्मू कश्मीर के गांदर्वल में आतंकिवादी हमले में मारे गए बिहार के तीन लोगों का शव आज मंगलवार सुभा पटना एरपोर्ट पहुँचा। रविवार को हुए हमले में साथ लोगों की मौत हो गई थी। बिहार के तीन लोगों में से दो मधेपूरा और एक वैशाली के रहने वाले थे। इन में से दो वहां टनल में पेंटर का काम करते थे। एक प्रोजेक्ट में सेफटी मैनेजर के रूप में कारियरत था। मृतकों में मधेपूरा के थानाक्षेत्र के रामपुर लाही वार्ड संख्या 5 निवासी 45 वर्षिय मोहमद हनीफ और सदर थानाक्षेत्र के 4 निवासी 35 वर्षिय मोहमद कलीम शामिल है वहीं वैशाली के फहीमुन नासीर की भी इस हमले में मौत हुई है मृतकों के परिजन पटना एरपोर्ट पर पसरा हुआ है